लद्दाख पा स्तांगमाला यांग लाची जुले लद्दाख ला स्कायेश चेनमो चेनमो मां मांग पो क्योंगस ते योड हाई ले यहां आने से पहले किसे ने मुझे कहा कि लेह में तो बहुत ठंड है सुन्य से कई डिगरी नीचे तापमान है इतनी सर्दी में आप सभी हाँ आए मेसेज मुझ मैं भाविभोर हूँ और आप सब को नमन करता हूँ एरपोर्ट से उतने के बाद बहुत बड़ी बड़ी आई हूँ कि मात आए और वो भी इतनी विपरित परिस्थिती में प्रकृती शाथ न देती हो तब तब एक नई उर्जा मिलती है नई ताकत मिलती है आप लोगों के इस अपनत्व इस नेह को देखकर मुझे जो थोड़ी बहुत भी थंड लग रही थी अब उसका भी उतना एसास नहीं हो रहा मंजपद्व राजवान जम्मो और कश्मीर के राजपाल समान सत्पाल मलीग जी मंत्र मंडल के मेरे सहयोगी और इसी जम्मो कश्मीर की धर्ती के संतान डाक्टर जितेंद्र सिंजी जम्मो कश्मीर विधान परिशत के दक्ष स्रिमान हाजी इनायत अली जी लद्दाग स्वायत पहड़ी वकास परिशत ले कर देख्ष स्रिमान जेटी नमग्याल जी लद्दाग स्वायत पहड़ी वकास परिशत कर गिल कर देख्ष स्रिमान फिरोज अहमत जी विधान परिशत के सदस्य सिमान चेरिंग दोर्जे जी और यहां उपस्तित मेरे पैरे भाई और भेनों लदाक बीरों की धर्ती है चाहे उन्निस सो सहे तालीस हो एरफुर इन्निस अबासट की जंग या फिर कारगिल के लड़ाई यहां के वीर फोजियों ने लेह और करगिल के जाबाज लोगों ने देश की सुरक्षन निस्चित की है इतनी खुबसुरत पहड़ियों से सुसोवित लदाक अनेक नदियों का स्त्रोध भी है और सही माइने में हम सभी के लिए इसवर का उपहार है नौदस महने में मुझे फिर एक बार आपके बीच आने का आउसर मिला है आप जिन मुश्किल परिस्तितियों में रहते हैं हर कढ़िनाई को चनौती देते हैं वो मेरे लिए बहुत बड़ी प्रेना होती है कि आप सभी के लिए और डटक अपकाम करना है नौशने आप मुझे देते हैं मुझे ब्याज समेत विकास करके उसको लोटाना है मुझे ये एसास है कि मौसम आप सभी के लिए मुश्किले लेकर आता है बिजली के समस्या होती हैं पानी की दिक्कत आती हैं बिमारी की स्थिति में परेशानी होती हैं पशों के लिए चारे का इंतिजाम करना पड़ता है दूर दूर तक भठकना पड़ता है मैंने यहाँ पर मुझे बहुत सौभाई की मिलाएं आपके बीच रहने का पहले जब मैं मेरी पार्टी का संगठन का काम करता था तो बहुत लंबे अर्शत का आप लोगों के बीच में रहा हूँ और इचाल मैंने यहाँ पर रहते हुए खुद देखा है लोगों को मुश्किलों का सामना करते हुए देखा है साथ यह इनी परिषानियों को दूर करने के लिए केंदर सरकार पूरी तहत से परतिवत्त है और इसने में खुद बार बार लेल दाग और जमुकश्पी आता रहता हूँ पिछली बार बिजली से जुड़े अनेक प्रोजेस का सिलानियास और लोकारपन किया था तो आज भी आपके जीवन को आसान बनाने वाली करीब तीन हजार करोड रुपियों की परियोजनाओं के तीन हजार करोड रुपिय है उसके उद्गाटन सिलानियास और लोकारपन अभी अभी आपने देखा किया रहा है द्राज हाइड्रो एलेक्रिक प्रोजेक्ट से ले और करगिल के अनेक गावों को परियाप्त और सस्ती बिजली उप्लत हो पाएगी वहीं सीनगर, हलुस्तेंग, द्राज, कालगी, ट्रास्विशन, लाइन काय तो मुझे ही से लानियास करने का आउसर मिला था और आज लोकारपण भी मुझे ही करने का सौभागी मिला दो हजार करोड रुपे सहथिक की इस परियोजना से अब ले लदनाक की बिजली की समस्या कम होने वाली है सात्यों हमारी सरकार के काम करने का तरीका ही यही है लटकाने और भटकाने की पुराने सस्कुती अब देश पीछे छोड़ चुका है और आने वाले पांच साल में मुझे यह लटकाने भटकाने की परमपरा को देश निकाला कर देना है जिस परियोजना का सिलान्यास किया जाता है पूरी शक्ति लगाई जाती है कि उसका काम समय पर पूरा हो भावी और बहनों आज जिन परियोजना का लुकारपन उद्घाटन और सिलान्यास किया गया है उनसे बिजली के साथ साथ ले लदाक की देश और दुनिया के दुसरे सहरों से कनेक्टिविटी सुधरेगी परियतन बढ़ेगा रोजगार के आवसर बढ़ेंगे और यहां के युवाओं को पढ़ाई के लिए यही पर अच्छी सुविधाएं भी मिलेगी यहां का मौसम इतना सुन्दर है कि अगर यहां उत्तम प्रकार के हम एजुकेस्टान इंस्टिटूशन्स खड़ी कर दें तो मैं विश्वाथ से कहता हूँ हिंदुस्तान के कौने कौने से नवजवान ले लदाक में आकर के पढ़ाई करना पसंद करेंगे और हमने उस सपनों को देखना चाहिए और मेरे दिमाग में से सपने पड़े है सात्यों हम सभी के सम्मानिय महान, कुशक, बगुला, रिम्पो, चीजे ने अपना पूरा जीवन एक सपने के लिए खपा दिया था ले लदाक को शेज भारत से कनेक करना और देश की एकता और अखनित्ता की भावना को मजबुत करना ही पुजे निम्पो जी क्या सबसे बड़ा सपना था केंद्र सरकार उनके सपनों को साकार करने के लिए यहां कनेक्टिविटी को एक नया विस्तार दे रही है ले लदाक को रेल और हवाई मार्च से जोडने वाले दो बड़े प्रोजेक्स पर काम चल रहा है इस खेत्र को पहली बार देश के रेल मैप से जोडने वाली रेल्वे लाइन और कुशक बकुला रिम्पोचे एरपोर्ट की नई और आधुनिक टर्मिनल बिल्डिंग दोनों ही यहां विकास को और गती देने वाले साबित होंगे साथ वो तीन दसक पहले यहां जो बिल्डिंग बनाई गयी थी समय के साथ इसको आधुनिक्ता से जोडने इसमे नई सुविधाओं का विकास करने के बारे में पहले कभी नहीं सोचा गया आज नई टर्मिनल बिल्डिंग का सिलान्यास हुआ है और बहुत जल्द ही लोकारपण भी किया जाएगा आज जिसका सिलान्यास कर रहा हुं आज जिसका सिलान्यास कर रहा हुँ आपके आशिरवात से उसका लोकारपण करने के लिए मैं ही आँगा ये टर्मिनल अत्याधुनिक सुविधा देने के साथ साथ अब ज्यादा यात्रियों को संभालने में सक्षम हो पाएगा इसी तरह बिलासपूर मनाली रेल ले रेल लाइन पर शुरू आतिश सर्वे हो चुका है कई स्थानों में काम शुरू भी हो चुका है जब ये रेल लाइन तयार हो जाएगी तब दिल्ली से लेह की दुरी बहुत कम हो जाएगी सर्दियों में तो यहां की सड़के पूरी तरह से शेज भारत से कड़ जाती है ये रेल लाइन कापी हद तक इस समस्या को दूर करेगी साथ योग किसी भी खेत्र में जब कनेक्टिविटी अच्छी होने लगती है तो वहां के लोगों का जीवन तो आसान होता ही है कमाई के साधन भी बढ़ते हैं तूरीजम को इसका सबसे अधिकलाब होता है ले लदाक का इलाका तो अध्यात्म, कला, संस्कृती, प्रकृती की सुन्दरता और एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए दुनिया का एक महत्पपुन स्थान है यह तूरीजम के विकास के लिए एक और कदम सरकार ने उठाया है आज यहां पांच नए ट्रेकिंग रूट को खोलने का फैसला लिया गया है केंद्र सरकार ने इन रूट्स पर प्रोटेक्टेड एरिया पर्मिट की वैद्धित्या भी साथ दिन से बढ़ा कर पंदरा दिन कर दी है इससे यहां आने वाले टुरिष्ट सांती से पूरा समय लेकर अपनी याता का आनन ले पाएंगे और यहां के युवाओं को जादा रोजगार मिल पाएगा साथियों मुझे बताया गया है कि इस बार तीन लाख से जादा टुरिष्ट लेह आये हैं और करीब एक लाख लोगों ने करगिल जी के विजित की है एक तर से देखे तो कश्मीर में जितने टुरिष्ट अभी आये है उसका आधे इसिक्षेद्र में आये है वो दीन दूर नहीं जब लेह लदाक का टुरिजम नई उचाईयों को प्राप्त करेगा भाईयों और बहनों केंद्र सरकार देश भर में विकास की पंचधारा यानि बच्चों को पढ़ाई युवा को कमाई बुजुर्गों को दवाई किसान को सिंचाई और जन जन की सुनवाई इसको सुनिस्चित करने में जुटी हुई है ये ले लदाक और कारगिल में भी इन सभी सुविधाओं को मजबूत करने का प्रयास चल रहा है लदाक में कूल आबादी का 40 प्रतिशत हिस्सा युवा विद्यारती है आप सभी की लंबे समय से यहां युनिवर्सिटी की मांग रही है आज आपकी ये मांग भी पूरी हुई है आज इसके लिए भी आप सभी को और विशेश कर मेरे नवजवान साथियों को मैं बहुत बहुत बधाई और सुबकामनाई देता हूँ आज इस क्लस्टर युनिवर्सिटी को लॉंच किया गया है इसमें नुब्रा, लेह, जन्सकार और करगिल में चल रहे दिगरी कॉलेजियों के संसाधनों का उप्योग किया जाएगा छात्रों की सुविदर के लिए लेह और करगिल में भी इसके प्रशासनिक दपतर रहेंगे साथियों, लेह लदाक देश के उन हिस्सों में हैं जहां शिडूल ट्राइब्स मेरे जनजातिये भाई बहनों की आबादी काफी माप्रा में है दो दिन पहले केंदर सरकार ने जो बजेट पेस किया है, इसमें S.C.S.T. के विकास पर बहुत बल दिया गया है शिडूल ट्राइब के वेलफेर के लिए बजेट में लगभग 30 प्रतीशत की बड़ोत्री की गई है जबकि दलीतों के विकास के लिए लगभग 35 प्रतीशत अधिक बजेट का आमंटन इसमार किया गया है बजेट में S.T.Belfare के लिए जो 11,000 करोड रुपे से अधिक का प्रावधान किया गया है इससे अब सिक्षा, स्वास्त और दूसरी सुविधाओं में बढ़ोत्री होने वाली है भाई और भेनों केंद्र सरकार देश के हर उस नागरी को विकास की मुख्यधारा से जोडने का प्रयास कर रही है जिने कुछ कारणों से विकास का पुरा लाब नहीं मिल पाया इस बजेट में सरकार ने गुमंतु समुदायों के लिए भी एक बहुत बड़ा फैसला किया है ये वो लोग है जो अपनी जीवन शैली की वज़से कई बार मौसम की वज़से एकी स्थान पर टीकर नहीं रह पाते ऐसे में इन लोगों तक सरकार की योजनाओं का लाब पहुचाना भी बहुत मुश्किल होता है अब इन लोगों के लिए सरकार ने वेलफेर डेवलप्मेंट बॉर्ड बनाने का फैसला किया है ताकि सरकार जो विकास कारियों को लेके आगे चल रही है इन विकास कारियों का लाब इन परिवारों तक इन समाओ समुदायों तक जो आजहादी के सतर साल के बाद भी नहीं पहुँच पाया है उनको तेजी से पहुँचे और ये बोलो कौन है सपेरा बंजहारा और जो बेल गारी में घुमने वाले लुहार होते हैं बिलकुल गुमन्त लोग होते हैं शेफ़ड होते हैं कहीं रुकते ही नहीं अपने पशुधन को लेकर चलते ही चलते हैं अपने स्थान पर आते आते दो साल लग जाते हैं ऐसे परिवारों की चिंता करना इस पर एक बहुत बढ़ा फैसला हम ने किया है साथियों इसके अलावा बजेट में देश के किसानों के लिए भी अइतिहासिक गोशना सरकार ने की है पी-म किसान सन्मान निधी शौट फॉर्म में उसको कहते हैं पी-म किसान इस योजना का अलाग ले लगना के अनेक किसान परिवारों को भी होने वाला है सरकार ने फैसला लिया है कि जिन किसानों के पांस पांच एकर से कम जमीन है और यहां तो करीब-करीब सब ऐसे ही है पांस एकर से कम जमीन वाले उनके बैंक खाते में सीधे छे हजार रुपिये हार वर्स, दिल्ली, भारजर, केंदर सरकार के तरफ से सीधे उनके बैंक खाते में जमा हो जाएगा यह दो-दो-हजार की तीन किस्तों में आपको मिलेंगे सीधन के हिसाब से तै किया है जिसकी पहली किस्त मेरी कोशिश है कि बहुती जल्द पहुँच जाए और इसलिए मैंने देश की सभी राज्य सरकारों को इसकी गैडलेंज आज ही भेज देने वाला सुचनाई भेजती है कि आपके यहां किसान उनकी सुची उनका आधार नंबर तुरंट भेज दीजिए ताकि वहां से पैसे उनके खाते में जमा हो जाए और ऐसा नहीं कि फिर बाते करना वादे करना फिर नेड़े कर रजी नहीं मुझे लागू करना है और सब राज्यों की मशिनरी जितनी एक्टिव होगी उतना तेजी से लाब पहुंचने वाला है और इससे यहां के आलू, मटर, गोबी उसके उत्मादक किसानों को प्रोच्छान मिलने वाला है और यहां के गोबी के लिए तो मुझे बराबर याद है बैस संगठन का काम करता था तो दिली से आता था दिली भापी जाता था तो वहां जिन कार करता मेरे परचित थे वो मुझे से यह की आगरह करते थे किसाम लगेज का जो खर्चा होगा हम दे देंगे लेगे गोबी उठा के लिया आगा और मैं भी यहां से काफिर सब्जी ले जाता था उन परिवारों को बड़ा अच्छा लगता थे हैं इस सब्जी खाने का और इस नई योजना के लिए मैं सच बताता हूँ किसानों के लिए अध्भूत योजना है उनको एक बहुत बड़ी ताकत देने वाली है और जो दिल्ली में ऐर कंडिशन कमरों बैठते हैं उनको पता नहीं होता है दुर्गम पहडों में लेगिस्तान में पिछ़़ इलाकों में गरीब किसान जो है उसके लिए 6,000 रुपया कितनी बड़ी बात होती है ये एर कंडिशन कमरे में बैठे हुए लोगों को पता तक नहीं होता है उनको समझी नहीं होता है इस नई योजना के लिए मैं आप सभी को देश भर के किसानों को रदय पुर्वक बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों ले लदाक कारगील भारत का शिर्ष है हमारा मस्तक है माभारती का ये ताच हमारा गवरव है बीते साढ़े चार वरसों से ये खेत्र हमारी विकांस की प्राथिकताओं का केंद्र रहा है मुझे खुशी है कि लदाक Autonomous Hill Development Council Act में बदलाव किया गया है और काउंसिल को खर्च से जुड़े मामलों में अब ज़्यादा अधिकार दिये गए है अब शेत्र के विकांस के लिए आने वाले पैसे यहां की Autonomous Council ही जारी करती है काउंसिल के अधिकारों के दाएरे और फैसले लेनी की शक्ती को भी बढ़ाया गया है इस से यहां के महत्वपून विश्यों को जादा तेजी से और जादा संवेदन सिल्ता से सुल जाये जा सकता है अब आपको अपनी जरुरोतों के लिए बार बार स्री नगर और जम्मून नहीं जाना होगा लेकिन जादा तर काम यहीं ले और लदाग में ही पूरे हो जाएंगे साथियों केंद्र सरकार सबका साथ सबका विकास के मूल मंत्र पर काम कर रही है देश का कोई भी व्यक्ति कोई भी कोना विकास से अच्छूता ना रहे इसके लिए ही सबका साथ सबका विकास का मंत्र ले कर के हम पिछले साड़े चार से लगातार दिन राप कोशिश कर रहे हैं मैं यहां के लोगों को यह विस्वास दिलाता हूँ कि ले लदा कर गिल के विकास के लिए कोई कोई कसर कोई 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 कसर बाकी नहीं छोड़ी जाएगी केंद्र सरकार अभी हमारे मित्र ने काफी लंबा लिश्ट पढ़ लिया लेकिन मैं आपको विस्वास दिलाता हूँ मैं इनकी बारी क्यों में नहीं जाता हूँ लेकिन मैं यहां से लोगों से परिचित हो और मेरा यह सबसे बड़ा लाव है मैं एक ऐसा प्रधान मंत्री हो जो इंदुस्तान के हर कोने में फटर करके आया हो इसलिए मुझे चीजों का काफी अंदाज है बारी क्या अफसरों से जान लेता हूँ लेकिन मुझे अनुभव होता है मैं आपको विश्वाद दलाता हूँ कहिंदर सरकार आपके आशाओं और काक्षाओं का पूरा सनमान करती है और आज यह सिलान्यास और लोकार्पन का कारकाम उसी की एक कड़ी है एक बार फिर जीवन को आसान बनाने वाली सभी परियोजनाओं के लिए आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ सर्दी के इस मौसम में भी आप दूर दूर से मुझे आशिरवाद देने के लिए आए भारी संख्या में पहुँचे इसके लिए भी आपका बहुत बहुत आभारी हो मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद